हेलो दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है। आज हम मैथ्स में यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम, ये जो मेथड रहती है, इससे हम महत्तम समापवर्तक या HCF ज्ञात करना जानेंगे। देखिए दोस्तों, इसका जो स्टैंडर्ड फॉर्म रहता है, इक्वेशन रहता है, वो रहता है ए बराबर बी क्यू प्लस are, इस टाइप से। और जहाँ पे आर रिमाइंडर आपका है, ठीक है ना, रिमाइंडर जो शेष बचता है, और ये जीरो से हमेशा बड़ा और जो बी रहता है उसे छोटा रहता है। तो देखिएगा इसमें है क्या, जो संख्या दी रहती है, जैसे मान लो ग्यारह में आप दो का भाग कर रहे हैं, ठीक है ना, तो इसमें जो दो है वो देखिएगा बी है, भाजक बी है, दो है। ग्यारह जो है जिस पे आप भाग कर रहे हैं तो वो ए है, ए बराबर जो दिया है यहाँ पे, और जो यहाँ पे क्यू है तो मतलब ये आपका भागफल है और आर शेषफल है। देखिए दोस्तों, जब कभी आप HCF निकालें, यहाँ पे सॉरी मैं एलसीएम कर दिया, HCF आप यहाँ पे करिए। HCF जब आप निकालते हैं तो HCF का मतलब होता है, जैसे मान लीजिए चार और छः है, इसमें से कौन सी संख्या है जो दोनों को पूर्णतः विभाजित कर दे, जैसे दो हो गया, दो हो गया, दो दूनी चार हो जाएगा, दो तिहाई छः हो जाएगा, तो ये हो जाएगा। कभी बड़ी संख्या रहे तो कैसे निकालते हैं, देखिएगा इसमें जो 135 और 225 है, इसमें से जो बड़ी वाली संख्या है उसको आप ए मान लीजिए, क्योंकि उसी में से आप भाग करेंगे छोटी वाली को, तो 225 बराबर हो जाएगा 135। अब इतनी बार गुणा करिए कि 225 से ये ज़्यादा ना हो और लेकिन इसके नियर रहे ताकि जो शेषफल रहे, इसे आप ऐसे भी हल कर सकते हैं। तो देखिएगा 135 गुणा अगर हम एक करें तो उसमें शेषफल कितना बचेगा 225 में, क्योंकि अगर दो गुना करेंगे तो 270 हो जाएगा, एक एक सौ दो सौ और पैंतीस गुना सत्तर दो सौ सत्तर, इससे ज़्यादा जाएगा। इसलिए हम एक दो सौ पच्चीस में एक सौ पैंतीस हम माइनस कर लेंगे तो आ जाएगा देखिए ज़ीरो, ये हो जाएगा आपका, ये मान लीजिए कि बारह हो गया, ये नौ तीन बारह हो जाएगा, और ये इससे हासिल आपने लिया तो ये ज़ीरो हो जाएगा, तो नब्बे बच जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो शेषफल है वो नब्बे बच गया ये। अब देखिएगा, अब आप इसे ए मान लेंगे और इसे आप आ, बी मान लेंगे, ठीक है ना। मतलब इसे आप जो भाग जिस पे भाग करना है वो मान लेंगे, इसे भाजक मान लेंगे, ये भाज्य है, ये भाजक है। तो देखिएगा आप 135 बराबर आप कर लेंगे, ये तब तक आपको करना है जब तक कि आपका जो आर है, मतलब रिमाइंडर जो है, जो शेषफल है वो जीरो ना आ जाए। अब यहाँ पे आप करिए नब्बे, नब्बे गुणा देखिएगा एक बार करें दो बार करेंगे तो एक सौ अस्सी हो जाएगा, तो एक बार करिए, प्लस कितना हो जाएगा, प्लस हो जाएगा देखिएगा पैंतीस ये है और दस ये हो जाएगा पैंतालीस। अब आप इसे ए मानिए, इसे मानिए आप बी, मतलब इसे मानिए भाज्य, इसे भाजक मानिए, तो यहाँ पे नब्बे हो जाएगा फिर, और फिर हो जाएगा यहाँ पे पैंतालीस, आप यहाँ पे करिए पैंतालीस, यहाँ पे आपका भाजक हो जाएगा, गुणा देखिएगा पैंतालीस दूना नब्बे होता है, प्लस यहाँ पे ज़ीरो कर देंगे, तो ये अब आपका जो है HCF या महत्तम समापवर्तक आ गया है, जो कि 135 और 225 में कॉमन है, वो है 45। ये जो आपका यहाँ पे आता है, जो आपका इक्वेशन में देखिएगा बी रहता है, वही रहता है महत्तम समापवर्तक। तो ये है 45 है। कोई भी संख्या है, बड़ी से बड़ी संख्या है, आप वो ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए कहीं पे आपका एक सौ छियानवे है, यहाँ पे क्वेश्चन है टेंथ की मैथ्स का है, एक सौ छियानवे है और अड़तीस दो सौ बीस है। तो इसमें आप देखिएगा, इसे आप बी मानेंगे, इसे ए मानेंगे और उतनी बार गुणा करेंगे तो हो जाएगा। जैसे मान लीजिए एक सौ छियानवे, अभी मैं ये सॉल्व किया था तो एक सौ छियानवे में अगर आप एक सौ पंचानवे का गुणा करते हैं तो ये वैल्यू आपको मिल जाती है, प्लस ज़ीरो हो जाएगा। तो सीधा बड़ा आसान है, बड़े आसानी तरीके से आप महत्तम समापवर्तक निकाल सकते हैं। दोस्तों कोई भी दिक्कत हो, कोई भी क्वेरी हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप हमसे जुड़िएगा, मैं लाता रहूँगा। बाद में जो एमपी बोर्ड के फर्स्ट टू टेंथ क्लास तक के मैं पूरा कवर कराऊंगा। आप हमसे जुड़ने का धन्यवाद।